चिर्शक है समाज और इंतिहार, इसकी हर पंक्ती सिर्फ उसके सिर्फ एक अर्थ नहीं है, उसके काफी अर्थ हैं, तो जिस भी अर्थ से आप कनेक्ट करना चाहें कर सकते हैं मा बच्चा गोद में लिए रो रही है, अन्जान विस्तर में एक बेटी रोते रोते सो रही है, इंसानियत का गला घुटता जा रहा है, एक और लड़क पन धुए में फुकता जा रहा है महिला तसकरी बालुत पिड़न की कहानिया पल रही है, समाज की सारी सीमाय बदल रही है, आगे भड़ने का ब्रह्म पैदा कर, पीछे की ओर कदम पढ़ा रही है, मनुष्य को धंदे का आधार बना रखा है, इसी दौरान मैंने साहित्य को हत्यार बना रखा है साहित्य को उठा कर देखो, तो कई बातों से इस समाज को दिक्कत होगी, पर आखे खोल कर अपना अस्तित्व देखें तो विभत्स से आखे चौकन नी होगी सीता की अगनी परिक्षा, द्रौपदी का चीर हरंड, हिदे को रौन देगा, पर आसिफा और निर्ब्या का वाख्य अब बीती बात लगेगा इनसान सिर्फ इनसान को नहीं, प्रक्रिती को भी निशाना बनाए फिर रहा है, बातां वरण के साथ खिलवाड़ कर, कहां को चब्स थिर रहा है पहले पहले बद में पुराने कहानिया रचा करती थी, अब अब तो बद में कुलहाडिया चला करती है इंसान इंसान का दुश्मन तो कब से बन चुका है पर अभी भी वे कहां नहीं रुका है अब अब तो प्रकृती से दुस्ताहस करने की बारी है पर प्रकृती की भी अपना कहड़ाने की तयारी है मनश्य इस बात से बेखबर तो नहीं हो सकता पर उपेशित बने फिर रहा है सांस्कृतिय प्रकृतिय की विक्रिती करे फिर रहा है जानवर समाज का अभिन अंग है प्रस्लित का अधाय इस बात का साक्षय है पर मनश्य अभी काफी तंग है ब्रह्म में है सोचे यह कि ऐसे उसका जीवन साथे है दर्द है धुआ है दरारे पड़ी हुई है कष्ट है खुशी कम खुआशे भरी हुई है उन नती के गान गाते गाते अब नती के विद्या छूट रही है इसी कान इंतिहाल में सफलता रूठ रही है कहने को हवा की लहर है जल की नहर है धूप की पहर है पर फिर भी सिंदगी पर अजब साइक कहर है कारण समझने में न काम है फर ढूंडना ऐसे में न आसान है अश्कों की कीमत गटती जा रही है उम्रे की सीमा कटती जा रही है पर वास्तविक्ता से न कोई अंजान है तिर भी भूले सब अपनी पहचान है धर्म जाती के मुद्दे उठा रहे हैं भूल करकी इन सबसे भी पूर वे एक इनसान है मैं कटाक्ष न कर सच्चाई से रुबरू करा रही हूँ मैं कटाक्ष न कर सच्चाई से रुबरू करा रही हूँ मैं किसी एक कुदोश का दे कर हम सब के समाज के सवाल उठा रही हूँ सामने आपके एक दर्दनाग तस्वीर रख उमीद में की कुछ हालात सुधरने की गुणजाईश अभी बाकी है उमीद में की कुछ हालात सुधरने की गुणजाईश अभी बाकी है जिन्देगी सुधरने की अभी आजमाईश ने काफी है मेरी कविताओं के पाध्यम से मैं कुछ बदाव लाने की उमीद में हूँ कुछ जिम्मेदारी समझती हूँ कुछ कावेपाठों की मुरीद में हूँ क्यूंकि कावेपाठ नहीं है केवल यह जेतना है आक्रोश है संबेदना है जोश है संघार है एक पुकार है समात्सी किये जाने वाले कुछ सवाल है शोर नहीं, शोर नहीं है क्रांती का अभास है, जुड़ते बुनते सपनों का एहसास है कावेपाट नहीं है केवल, कलाम की शिक्षा कलम का नाज है कावेपाट नहीं है केवल, जिन्दगी के माईनों की एक तलाश है धन्यवर